आपके एम्प्लॉयर की तरफ से आपको पूछा जा रहा होगा कि आपको old tax regime choose करनी है या new tax regime. अगर आप गलती से भी गलत Tax regime चूज कर लेते हैं ना, तो आपके एम्प्लॉयर आपका ज्यादा टीडीएस काट देंगे। इससे होगा ये कि अप्रैल के महीने में और आगे आने वाले महीनों में आपको सैलरी कम मिलेगी जब आपके बैंक अकाउंट में हिट करेगी। और ये कब तक चलेगा सिलसिला? तब तक जब तक आप अपनी सही Tax regime अपनी एम्प्लॉयर को नहीं बताते। तो मैं आपका दोस्त सीए कनन बहल इस वीडियो में आपको सिखाऊंगा कि आपको कौन सी Tax regime आइडियली चूज करनी चाहिए ताकि आप पर लगे कम से कम tax. सबसे पहले तो हम ये जान लेते हैं कि new tax regime और old tax regime में बजट जो अभी आया था पीछे, उसमें क्या चेंजेस आए हैं। देखिए दोस्तों, old tax regime में आप समझ लीजिए कि ऐसा कोई भी चेंज आया नहीं है जिसको फिलहाल आपको जानने की जरूरत हो। और जो old tax regime के tax slabs हैं और टैक्स रेट्स हैं उसमें तो कोई भी चेंज नहीं है। तो अगर हम tax slabs की बात करते हैं उन लोगों के लिए जो 60 साल की उम्र से कम के हैं, तो उनके लिए पहले 0 से लेकर 2.5 लाख तक कोई tax नहीं लगेगा, यानी 0% tax. फिर 2.5 लाख से 5 लाख तक आपके ऊपर लगेगा 5% tax. फिर 5 लाख से 10 लाख तक आप पर लगेगा 20% tax और 10 लाख से ऊपर 30% tax. और इसके ऊपर सरचार्ज अगर आपके ऊपर एप्लीकेबल है और हेल्थ एंड एजुकेशन सेस 4% का आपके income tax और सरचार्ज के अमाउंट पर लगता है। लेकिन जी हाँ, new tax regime में जरूर बहुत सारे चेंजेस आए हैं। यहाँ पर टैक्स रेट्स में भी चेंजेस हैं और tax slabs में भी चेंजेस हैं। तो पहले समझ लेते हैं कि वो किस तरीके से डिजाइन किए गए हैं फाइनेंशियल ईयर 23-24 के लिए। पहले 0 से लेकर 3 लाख तक आपकी इनकम पर कोई tax नहीं लगेगा, यानी 0% टैक्स रेट। उसके बाद 3 लाख से लेकर 6 लाख तक आपके ऊपर लगेगा 5% टैक्स रेट। 6 लाख से 9 लाख तक आपके ऊपर लगेगा 10% टैक्स रेट और 9 लाख से 12 लाख तक आपके ऊपर लगेगा 15% टैक्स रेट। अब मैं बात करता हूं 12 लाख से 15 लाख के बीच के स्लैब की, तो इसमें आपके ऊपर लगेगा 20% का tax और 15 लाख से ऊपर जो भी आपकी इनकम है उसके ऊपर 30% टैक्स रेट लगेगा और सरचार्ज यदि आपके ऊपर एप्लीकेबल है तो सरचार्ज, और इन दोनों अमाउंट्स के ऊपर आपके ऊपर 4% सेस भी लगेगा, हेल्थ एंड एजुकेशन सेस। इसके अलावा हम मान लेते हैं कि आप सैलरीड एम्प्लॉय हैं, तो new tax regime में अब आप स्टैंडर्ड डिडक्शन भी अवेल कर सकते हैं जो पुराने old tax regime में आपको मिला करती थी और new tax regime में अभी तक नहीं थी, लेकिन इस बजट में इंट्रोड्यूस कर दी गई। तो मान लेते हैं कि आपकी इनकम 7.5 लाख है, तो 50,000 रुपए से आपको स्टैंडर्ड डिडक्शन अगर मिल जाती है, सैलरीड एम्प्लॉय है अगर आप, तो आपकी टैक्सेबल इनकम 7 लाख हो जाती है। और 7 लाख पर कितना tax लगेगा? पहले 0 से लेकर 3 लाख पे 0%, फिर उसके बाद 3 लाख से 6 लाख तक 5% और फिर उसके बाद 6 लाख से 7 लाख के 1 लाख रुपए की जो बीच की इनकम है इस पे आपके ऊपर 10% tax लगना था। तो कुल मिलाकर अगर मैं बात करूं तो 25,000 tax. लेकिन सरकार कहती है कि अगर आपकी taxable income new tax regime में सिर्फ 7 लाख तक है तो आपको कुछ tax नहीं देना, लेकिन हाँ, अगर यही 7,10,000 रुपए है तो आपको पूरी अमाउंट पे tax देना पड़ेगा। इसको कहते हैं हम रिबेट का कॉन्सेप्ट कि 7 लाख तक यदि आपकी इनकम है तो उस पर आपको कोई tax नहीं देना, क्योंकि आपको income tax में 25,000 रुपए की रिबेट मिल रही है new tax regime में। वैसे budget 2023 में किए गए tax slabs में बदलाव, और tax rebate का जो कॉन्सेप्ट है वो हमने बहुत ज्यादा इस वीडियो में डिटेल में डिस्कस किया हुआ है, तो आप इस वीडियो को भी चेक कर सकते हैं यही सारी बातें समझने के लिए। इसका लिंक हम आपको डिस्क्रिप्शन में दे देंगे। अब old tax regime में तो आपको पता ही है कि आप कितनी सारी डिडक्शंस अवेल कर सकते हैं। जैसे कि आप अगर रेंट देते हैं तो आप हाउस रेंट अलाउंस क्लेम कर सकते हैं, वो नहीं तो आपने घर खरीदा होगा जिसपे आप होम लोन पे इंटरेस्ट चुका रहे होंगे तो उसकी डिडक्शन भी आपको 2 लाख रुपए तक मिल जाती है। फिर 80C में कई सारे खर्चे और इन्वेस्टमेंट्स को लेकर आपको डिडक्शन मिल जाती है 1.5 लाख रुपए तक की। वो कौन से इन्वेस्टमेंट्स है, जैसे ELSS में यदि आप पैसा लगाएं या पब्लिक प्रोविडेंट फंड में पैसा लगाएं, और बहुत सारे ऐसे तरीके हैं। फिर उसके बाद 80D में यदि आप अपने माता पिता के लिए और अपने लिए हेल्थ इंश्योरेंस प्रीमियम भरते हैं तो उसकी भी आपको अलग से डिडक्शन मिल जाती है। पर क्या ये डिडक्शंस आपको new tax regime में मिलेंगी? The answer is no. तो ये जान लेते हैं कि new tax regime में आपको कौन कौन सी डिडक्शंस अवेल करना अलाउड रहेगा। सबसे पहले तो स्टैंडर्ड डिडक्शन है जो 50,000 रुपए की सैलरीड एम्प्लॉइज को मिलती है, वो आप जरूर क्लेम कर सकते हैं। और दूसरी जो डिडक्शन है जो आपके एम्प्लॉयर का कंट्रीब्यूशन होता है ना टुवर्ड्स नेशनल पेंशन स्कीम, उसको अलाउ किया जाता है। कितनी लिमिट तक? अगर आप सेंट्रल गवर्नमेंट या स्टेट गवर्नमेंट के अंडर काम करते हैं, आप उनके एम्प्लॉय हैं, तो आपकी basic salary plus dearness allowance का 14% तक। और यदि आप प्राइवेट सेक्टर में काम करते हैं तो इस केस में आपको मिलेगी deduction up to 10% of your basic salary plus dearness allowance on the amount of contribution that your employer has made towards national pension scheme. Note कीजिएगा दोस्तों, ये डिडक्शंस आपको old tax regime में भी मिला करती हैं। तो अब इस पॉइंट तक तो आप समझ ही गए होंगे कि old tax regime new tax regime के मुकाबले में बेटर लगता है अगर हम डिडक्शंस की बात करते हैं तो, और tax slabs की बात की जाए तो new tax regime ज्यादा बेनिफिशियल लग रहा है। तो मैं श्योर हूं कि आप कंफ्यूज्ड हो और आप बोल रहे होंगे कि सर हमें यह बता दो कि हमारी सैलरी के हिसाब से कौन सी रिजीम बेनिफिशियल है। चिंता मत करिए, यही कंफ्यूजन दूर करने के लिए तो मैं आया हूं, तो वीडियो के आखिरी तक बने रहिएगा। तो चलिए अब हम स्टार्ट करते हैं 5 हैंड रिटन केस स्टडीज के द्वारा आपको यह समझाने के लिए कि कैसे डिफरेंट सैलरी लेवल्स के लिए और जहां पे आप डिफरेंट डिडक्शंस ले रहे होते हैं तो आपके लिए ऐसे केसेस में कौन सी Tax regime लेना बेनिफिशियल रहेगा। और यदि आपके ऊपर कोई भी केस एप्लीकेबल नहीं होता तो हम आखिरी में देखेंगे कि आपकी सैलरी लेवल के लिए कब old tax regime beneficial होता है और कब new tax regime beneficial होता है। मान लेते हैं कि आप अपने पेरेंट्स के साथ रहते हैं और आपकी नई नई जॉब लगी है अभी और आपकी सीटीसी है 7.5 lakh rupees. New tax regime में आपको सेक्शन 16 के द्वारा दी गई स्टैंडर्ड डिडक्शन मिल जाएगी 50,000 रुपए की। और old tax regime में हम मान लेते हैं कि आपको ये स्टैंडर्ड डिडक्शन तो मिल ही जाएगी और बाकी आप पीपीएफ में इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं या ईएलएसएस में इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं तो आपको 80C में भी 1.5 लाख रुपए तक की छूट मिल जाएगी और आप किसी भी तरीके की tax डिडक्शन नहीं लेते, हम इसको अज्यूम करके यहाँ पे चल रहे हैं। तो यहां पर जैसा आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं कि new tax regime में आपकी जो सैलरी है वो 7 लाख रुपए तक की रह जाएगी।
इस केस में जैसा कि आप देख ही सकते हैं दोस्तों, आपके ऊपर new tax regime के new tax slabs और न्यू टैक्स रेट्स लगेंगे। तो पहले 0 से 3 लाख रुपए तक की आपकी जो इनकम है उस पर लगेगा 0% टैक्स, फिर 3 लाख से 6 लाख तक की जो इनकम है उस पर लगेगा 5% टैक्स, जो कि बनता है लगभग 15,000 रुपए। फिर उसके बाद 1 लाख बचा, 6 लाख से 7 लाख तक की जो इनकम है उसके ऊपर आपके ऊपर लगेगा 10,000 रुपीज का टैक्स। तो कुल टैक्स आपके ऊपर आ गया 25,000 रुपीज का। लेकिन आपको अगर याद होगा, मैंने वीडियो के शुरू में आपको बताया था कि new tax regime में जो रिबेट है वो आपको 25,000 रुपए तक की मिल जाती है। तो इसका मतलब ये हो गया कि 7 लाख तक अगर आप कुछ भी कमाते हैं तो आपको टैक्स देने की बिल्कुल जरूरत नहीं है। इसमें आप देख सकते हैं कि भले ही टैक्सेबल इनकम आपकी old tax regime में कम है और new tax regime में ज्यादा है, तब भी आपको new tax regime beneficial इसलिए हो जाएगा क्योंकि old tax regime में जो रिबेट है ना वो 5 लाख तक की इनकम वालों को ही मिलती है, लेकिन new tax regime में 7 लाख तक वालों को मिल रही है। तो इस केस में न्यू रिजीम बेटर है। चलिए अब एक दूसरा केस डिस्कस कर लेते हैं जहां पर हम मान लेते हैं कि आप अपनी स्पाउस और अपने माता पिता के लिए हेल्थ इंश्योरेंस लेने का डिसीजन लेते हैं, जिससे आपको सेक्शन 80D में old tax regime में 50,000 रुपए तक की छूट मिल जाती है। तो एकदम केस ए के जैसा केस है, बस यहां पर फर्क यह है कि old tax regime में आपकी इनकम जो है वो थोड़ी सी घट जाती है। और आप इस केस में दोनों में से कोई भी रिजीम ऑप्ट कर लीजिए, कोई फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि दोनों में ही आपकी जो टैक्सेबल इनकम है वो रिस्पेक्टिव रिजीम्स के हिसाब से tax rebate वाली जो लिमिट है उसके अंदर आती है। तो इस रीजन से आपको कोई भी टैक्स नहीं भरना पड़ेगा, चाहे आप ओल्ड यूज कीजिए या न्यू यूज कीजिए। अब देखते हैं केस 3। आपकी हो गई है प्रमोशन और आपका जो सीटीसी है वो 12.5 लाख रुपए हो चुका है, लेकिन वर्क फ्रॉम होम के चलते आप अपने माता पिता वाले घर में ही रह रहे हैं अभी। तो इस केस में डिडक्शंस वैसी रहेंगी जैसे केस बी में थी, 2.5 लाख रुपए तक की, 50,000 रुपए स्टैंडर्ड डिडक्शन, 1.5 लाख रुपए एटीसी की डिडक्शन और 50,000 रुपए 80D की डिडक्शन जो आप हेल्थ इंश्योरेंस प्रीमियम पे करते हैं। इस केस में old tax regime में जो आपकी टैक्सेबल इनकम है वो रह जाएगी मात्र 10 लाख रुपए, लेकिन new tax regime में आपकी जो टैक्सेबल इनकम है वो 12 लाख रुपए रह जाएगी, 12.5 लाख से घटकर, क्योंकि 50,000 रुपए का आपने स्टैंडर्ड डिडक्शन भी अवेल किया है। लेकिन यहां एक ट्विस्ट है, सरप्राइजिंगली आपकी जो टोटल टैक्स लाइबिलिटी है वो new tax regime में कम आएगी, जबकि आपकी टैक्सेबल इनकम 2 लाख रुपए ज्यादा है। वो ऐसा इसलिए क्योंकि 15 लाख रुपए तक की लिमिट के लिए new tax regime में बेनिफिशियल टैक्स रेट्स हैं when we compare it with the old tax regime. और यही तो गवर्नमेंट चाहती है कि new tax regime को ज्यादा से ज्यादा अट्रैक्टिव बनाया जाए ताकि ज्यादा से ज्यादा लोग new tax regime opt करें, समझे आप? तो केस 3 में भी आपके लिए new tax regime ज्यादा बेनिफिशियल रहेगी। अब आप सोच रहे होंगे 3 केसेस हो गए, तीनों में हमें new tax regime में बेनिफिट हो रहा है, तो मैं क्यों वीडियो आखिरी तक देखूं, new tax regime में बेटर होगी। बट ऐसा नहीं है दोस्तों, वीडियो आखिरी तक देखिएगा क्योंकि आपको अब पता चलेगा कि old tax regime भी आपके लिए बेनिफिशियल हो सकती है, लेकिन कौन से केसेस में। तो अब एक ऐसा केस डिस्कस करते हैं कि आपका वर्क फ्रॉम होम पीरियड जो है वो ओवर हो चुका है और आपके बॉस ने आपको अपनी बेस लोकेशन पे बुला दिया है, जिसके चलते या तो आपको किराए पे घर लेना पड़ेगा या तो आप एक घर खरीद लेते हैं जहां पर आप होम लोन लेकर उस पर ब्याज भी चुका रहे हैं। जब आप एक प्रॉपर्टी खरीदते हैं और आप उसमें रहते हैं तो income tax एक्ट के द्वारा आपको जो इंटरेस्ट दिया जाता है आपके होम लोन पर, उस पर आपको 2 लाख रुपए तक की छूट मिलती है। या फिर मान लेते हैं कि आपने घर नहीं खरीदा और आपने 2 लाख रुपए तक का किराया भी दिया हो सकता है और साल भर में जिसकी आपको income tax एक्ट में छूट भी मिलती है। तो अज्यूम कर लेते हैं कि साल भर में आपने 2 लाख रुपए का जो रेंट दिया है वो हाउस रेंट अलाउंस के जो income tax में प्रोविजंस हैं उसके तहत आपको अलाउेबल है income tax में से रिबेट लेने के लिए। तो अब इस केस में old tax regime में आपकी जो डिडक्शंस है वो 2.5 लाख रुपए से बढ़कर 4.5 लाख रुपए तक की हो जाती हैं और आपका old tax regime में जो tax है वो 72,500 प्लस सेस रह जाता है, जबकि new tax regime में आपको ये छूट नहीं मिलती। तो इस केस में जो आपका tax है वो 90,000 प्लस सेस हो जाता है। तो देखिए, जैसे ही आपकी tax डिडक्शंस इंक्रीज होती हैं वैसे ही आपके लिए old tax regime बेटर होती जाती है। अब बात करते हैं फिफ्थ केस की कि आपका हो गया है एक और प्रमोशन और आपकी जो सीटीसी है वो 15 लाख रुपए तक की हो गई है। ऐसे केस में आपकी जो old tax regime में डिडक्शंस है वो सेम रहती हैं 4.5 लाख रुपए तक की। तो ऐसे केस में आपकी old tax regime में जो टैक्सेबल इनकम है वो 10.5 लाख रुपए रह जाएगी और new tax regime में क्योंकि आपको सिर्फ स्टैंडर्ड डिडक्शन मिल रही है 50,000 रुपए की, तो उस केस में आपकी टैक्सेबल इनकम 14.5 लाख रुपए रह जाएगी, राइट। तो ऐसे केस में आपको new tax regime में भरना पड़ेगा लगभग 1,40,000 रुपए प्लस सेस का tax, जबकि old tax regime में आपको जो tax है वो भरना पड़ेगा मात्र 1,27,500 रुपए प्लस सेस का। तो चलिए एक बार इन सारे केसेस की समरी डिस्कस कर लेते हैं, जहां पे हमने new tax regime में तो देखा हमें सिर्फ 50,000 रुपए की स्टैंडर्ड डिडक्शन हर बारी मिल रही है, लेकिन old tax regime में हर बारी अलग अलग लेवल के डिडक्शंस हैं। केस ए में जैसे कि हमने आपको दिखाया कि 7 लाख रुपए की इनकम है और आपकी टोटल डिडक्शंस जो old tax regime में वो 2 लाख रुपए हैं, तब भी आपके लिए new tax regime beneficial रहता है। केस बी में आप हेल्थ इंश्योरेंस और ले लेते हैं तो 2.5 लाख रुपए तक की आपकी टोटल डिडक्शन हो जाती है, तो 7.5 लाख रुपए की इनकम पर आपको new tax regime old tax regime में कोई फर्क नहीं पड़ेगा, आप किसी को भी चूज कर लीजिए। अब केस सी में आपकी प्रमोशन हो गई और आपकी इनकम हो गई 12.5 लाख रुपए, लेकिन आपकी डिडक्शंस जो हैं वो 2.5 लाख तक ही रहती है जैसे केस बी में थी, तो इस केस में भी आपके लिए new tax regime बेनिफिशियल रहेगा। लेकिन अब हम बात कर लेते हैं कि आपका वर्क फ्रॉम होम ओवर हो गया और केस डी में आपको या तो रेंट पे घर लेना पड़ रहा है या एक घर पे होम लोन लेना पड़ रहा है जिसपे आप 2 लाख रुपए तक का इंटरेस्ट भी दे रहे हैं, 2 लाख रुपए तक का किराया दे रहे हैं। तो इस केस में आपकी टोटल डिडक्शंस हो जाती हैं 4.5 लाख रुपए और आपके लिए बेनिफिशियल हो जाती है old tax regime.
अब हम बात करते हैं केस ई की, जहां पर आपकी एक और प्रमोशन हो गई और आपकी सैलरी 15 लाख रुपए हो जाती है, तो इस केस में 4.5 लाख रुपए की डिडक्शंस के ऊपर भी आपको old tax regime ही बेनिफिशियल रहेगा। चलिए अब जैसा हमने आपसे वादा किया था कि आखिरी में मान लेते हैं कि आपके पास इनमें से कोई भी केस एप्लीकेबल नहीं हो रहा, तो आप कैसे चूज करेंगे कि new tax regime आपके लिए बेनिफिशियल है या old tax regime? आप क्लियर tax के द्वारा शेयर किए गए इस इन्फोग्राफिक को देख ही सकते हैं, जहां पे क्लियरली दिखाया जा रहा है कि हर इनकम लेवल के लिए अगर आपकी टोटल डिडक्शंस एक्स से ऊपर या नीचे हैं तो उन केसेस में आपके लिए old tax regime बेटर रहता है या new tax regime. For example, जैसे किसी व्यक्ति की इनकम 10 लाख रुपए है और उनकी जो डिडक्शंस है वो 2.5 लाख रुपए से ऊपर है, तो उस केस में उनके लिए old tax regime beneficial हो जाता है, और अगर 2.5 लाख से कम है तो उस केस में new tax regime beneficial हो जाता है। आप बाकी केसेस भी देख सकते हैं इस इन्फोग्राफिक में इस वीडियो को पॉज करके। और हाँ, आपको यह भी बता दूं कि आप अगर सैलरीड एम्प्लॉय हैं तो old tax regime, new tax regime आप हर साल चेंज करके बदल सकते हैं अपने कंफर्ट के हिसाब से, जो भी आपको सूट कर रहा हो। आशा करता हूं कि आपके सारे डाउट्स क्लियर हो गए होंगे। कोई भी डाउट आपका रह गया हो तो कमेंट बॉक्स में उसको जरूर लिखेगा, हम उसको क्लियर करने की कोशिश करेंगे। पर्सनल फाइनेंस और मार्केट की खबरों के लिए groww के चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।
Investment in securities market are subject to market risks. Read all the related documents carefully before investing. Please read the risk disclosure documents carefully before investing in equity shares, derivatives, mutual fund, and or other instruments traded on the stock exchanges.